Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NTA ने neet 21 के लिए एग्जाम सिटी अलॉट कर दिए हैं। एग्जाम सेंटर्स अभी एडमिट कार्ड में 9 सितंबर को अलॉट होंगे। तो सबसे पहले आपको अपना एग्जाम सिटी चेक कर लेना है। ज़्यादातर देखा गया है कि ये फर्स्ट चॉइस है वही अलॉट की गई है स्टूडेंट को। इसके साथ ही ओएमआर सीट का सैंपल पेपर भी अपलोड कर दिया है और किस प्रकार से ये एग्ज़ाम का क्वेश्चन पेपर का पैटर्न रहेगा वो भी इसमें रिलीज़ कर दिया है। तो आप इसको अच्छी तरह से रीड कर लें और ओएमआर सीट का प्रिंट ले लें ताकि आपको जो न्यू पैटर्न है ट्वेंटी टू हंड्रेड क्वेश्चंस आ रहे हैं उसके लिए अच्छी प्रैक्टिस हो सके आपकी। तो सबसे पहले आपको NTA नीट की वेबसाइट पर जाना है। NTA की वेबसाइट जो है नीट की, NEET dot N T A dot nic dot in पर visit करना है। इस पर लिखा है view advance information for allotment of centre city link one, इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर application number, date of birth और सिक्योरिटी पिन डालकर सबमिट करना है। तो जैसे ही सबमिट करेंगे आपका एग्जाम सेंटर यहाँ शो कर देगा। एप्लीकेंट नंबर, यहाँ एप्लीकेशन के नंबर हैं, candidate name, father name, gender, ये सारी जो डिटेल है वो यहाँ पर शो हो जाएगी। और जो सिटी ऑफ एग्जामिनेशन है यानी कि किस सिटी में आपका एग्ज़ाम होना है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। तो आप अपना एग्ज़ाम का सिटी देख सकते हैं। इसके बाद में आप जैसे ही इसमें नीचे स्क्रॉल करेंगे नोट मिलेगा। यहाँ सेकंड ऑप्शन पर इंस्ट्रक्शंस लिखा है कि ओएमआर आंसर शीट किस प्रकार से होगी, ये इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं, इस पर आपने क्लिक करना है। तो इसमें सबसे पहले दिखाया गया है कि आपको ब्लैक पेन से ही ये जो मार्क हैं वो करने हैं। इसके बाद में आपने इस प्रकार से रोल नंबर फिल करने हैं और रोल नंबर फिल करने के बाद में आपने इसमें अपना सिग्नेचर करना है, वो रनिंग हैंड में करना है जो नीचे आता है उसमें। इसके बाद में न्यू exam pattern के क्वेश्चन दे रखे हैं कि थ्री आवर्स का पेपर होगा, इसमें two hundred multiple choice questions होंगे, इसमें फोर ऑप्शंस होंगे, इसमें आपने सिंगल करेक्ट आंसर देना है इसका। इसके बाद में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी और जूलॉजी के फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे। हर एक सब्जेक्ट में उसको दो सेक्शन में डिवाइड किया गया है। सेक्शन ए में थर्टी फाइव क्वेश्चंस होंगे, ये थर्टी फाइव क्वेश्चंस आपको कंपलसरी करने हैं। तो इनका जो सीरियल होगा वो वन से लेके थर्टी फाइव एक सब्जेक्ट का होगा, दूसरे सब्जेक्ट का फिफ्टी वन से लेके 85 तक होगा। मतलब सेक्शन बी में एक सब्जेक्ट की देखें तो ये ये 36 से 50 के बीच में होगा। तो पूरे हम एक सब्जेक्ट का कंसोलिडेट करें तो वन से लेके 50 तक होगा इसमें, यानी कि सेक्शन ए में एक से लेके 35 तक होगा और सेक्शन बी में उसी सब्जेक्ट का 36 से लेके 50 के बीच में होगा। इसी प्रकार से सेकंड सब्जेक्ट का देखें तो 85 से 101 तक होगा फर्स्ट सेक्शन में, ए सेक्शन में, और बी सेक्शन में होगा इसमें 86 से लेके 100 तक। इस प्रकार से फर्स्ट सेक्शन में 101 से 135 तक और उसी सब्जेक्ट का बी सेक्शन में 136 से 150 होगा और एक सौ इक्यावन से एक सौ पिचासी लास्ट वाले सब्जेक्ट में। इसी प्रकार से बी सेक्शन में 186 से 200 के बीच में सेक्शन टू में होगा। अभी आपको इसमें जो सेक्शन बी है उसमें टेन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और जो फर्स्ट के टेन क्वेश्चन हैं वो ही आपके मान्य होंगे। तो आपने टेन से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करने हैं, क्योंकि हो सकता है कि आप अगर इलेवन या ट्वेल्व क्वेश्चन करते हैं तो फर्स्ट वाले टेन क्वेश्चन ही आपके जो होंगे वो काउंट होंगे। तो हो सकता है उनमें कोई मिस्टेक हो, जो आपने बाद में इलेवन किया है वो करेक्ट हो, तो आपने आप में इसमें नुकसान हो सकता है। इसलिए आपको सिर्फ टेन क्वेश्चन ही करने हैं। इसके बाद में इसमें जो इसका सैंपल दे रखा है, ये पहले सैंपल इसमें दिया हुआ है कि किस प्रकार से आपका लेआउट होगा क्वेश्चंस का, वो इसमें दे रखा है। तो वन से लेके लास्ट आपका फोर्टी फाइव यानी फिफ्टी तक एक सब्जेक्ट का होगा। इसमें नीचे सेक्शन बी दिया गया है, ऊपर सेक्शन ए दिया गया है। तो आप एक बार इस ओ एम आर सीट को अच्छी तरह से चेक कर लें और इसको आप साइबर कैफे वाले से प्रिंट करवा के इसकी दस पंद्रह कॉपी प्रैक्टिस के लिए रख लें। आप साइबर कैफे वाले को ये साइट बताएंगे तो नीचे इंस्ट्रक्शंस का ऑप्शन आएगा, इस पर आप क्लिक करवा के इसको प्रिंट करवा लें और उसकी प्रैक्टिस करते रहें। पंद्रह बीस कॉपी एक साथ प्रिंट करवा लें, उसकी फोटोकॉपी करवा के आप इसकी प्रैक्टिस करते रहें, क्योंकि ये प्रैक्टिस आपको काफ़ी काम आएगी। तो इसमें बाकी इंस्ट्रक्शंस वगैरह लिखे हैं वो मैंने आपको बता दिया है सारा सब कुछ। तो इसकी जो नया पैटर्न है इसकी प्रैक्टिस आपको बहुत ही ज़रूरी है, ताकि आपका जो फिफ्टीन क्वेश्चंस का टाइम है वो वेस्ट ना हो एग्ज़ाम के टाइम में। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी, बाकी नई अपडेट के साथ आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।